मिली है और भारतिय जन्ता पार्टी द्वारा लगाए गए जूठे केसों से वो तिहार जेल से बाहर आए हैं तब से भारतिय जन्ता पार्टी बौखलाई हुई है और इसी बौखलाहट के तहट भारतिय जन्ता पार्टी ने एक साज़िश रची एक शड्यंत्र रचा और उस शड्यंत्र के तहट स्वाती मालीवाल जी को दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल जी के घर 13 मई को सुबह सुबह भेजा गया इस शड्यंत्र का इरादा था अर्विंद केजरीवाल जी पर जूठे आरोप लगाना स्वाती मालीवाल जी इस शड्यंत्र का चहरा थी स्वाती मालीवाल जी इस शड्यंत्र का मोहरा थी स्वाती मालिवाल जी 13 माई को unannounced बिना appointment लिये मुख्यमंत्री आवास पहुची उनका इरादा था कि मुख्यमंत्री पर आरोप लगाया जाए लेकिन मुख्यमंत्री जी उस समय अवेलिबल नहीं थे उपलब्ध नहीं थे इसलिए वो बच गए फिर स्वाती मालिवाल जी ने विभव कुमार पर आरोप लगाए लेकिन आज एक वीडियो सामने आया है मुख्यमंत्री आवास के ड्रॉइंग रूम का वीडियो सामने आया है और उस विडियो ने स्वाती मालीवाल जी के जूट को पूरे देश के सामने रख दिया है स्वाती मालीवाल जी ने जो कंप्लेंट करी थी ये दिल्ली पुलिस को की गई उनकी F.I.R और उस F.I.R में शामिर फैक्ट शीट है उस complaint में स्माती मालिवाल जी कहती है कि उनकी बे रहमी से मार पिटाई हुई उन पर मुक्के मारे गए घूसे मारे गए कि उनके सिर पर चोट लगी कि वो उस पिटाई के बाद दर्द में कराह रही थी उनसे बोला नहीं जा रहा था वो पुलीस को बार-बार कह रही थी कि मुझे मारा गया, मुझे पीटा गया उन्होंने अपनी complaint में लिखा है कि उनका सर टेबल पे लगा और उनका सर भट गया उन्होंने लिखा है कि उनके कपड़ थाड़े गए उनकी shirt के बटन थाड़े गए ये सब कुछ स्वाती मालीवाल जी ने अपने आरोपों में कहा है लेकिन जो आज वीडियो सामने आया है वो बिलकुल इसके विपरीत सच्चाई दिखाता है स्वाती मालीवाल जी उस ड्रॉइंग रूम में बहुत आराम से बैठी हुई है वो पुलिस कर्मियों को उची आवाज में दरा रही है धमका रही है विभव कुमार जी पर जिस पर उन्होंने आरोप लगाया है उची आवाज में उनको भी धमका रही है उनके लिए अपशब्दों का प्रयोग कर रही है उनके कपड़े भटे हुए नहीं है किसी भी प्रकार से उनके सर पर चोट नहीं दिख रही है सिर्व एक चीज दिख रही है कि वो पुलीस को धमका रही है वो विभव कुमार जी को धमका रही है उची आवाज में धमका रही है और कहीं पर भी वो इस बात का जिक्र तक नहीं करती किसी ने उनको छुआ है या किसी ने उन पर हमला किया तो आज के इस विडियो ने साफ साफ देश के सामने रख दिया है के स्वाती माली वाल जी द्वारा लगाए गई यह सारे आरोप बिलकुल निराधार हैं बिलकुल जूटे विभव कुमार जी ने आज दिल्ली पुलीस के पास स्वाती माली वाल जी के खिलाफ अपनी कम्प्लेंट दर्च की है और उस complaint में उन्होंने तेरा मई को हुए sequence of events को बहुत सपश्ट तौर से रखा है तेरा मई की सुभे स्वाती मालिवाल जी बिना किसी appointment के CM आवास पहुँचे जब उन्हें security द्वारा gate पर पूछा गया, उनकी identity पूछी गई, वो किसलिए आई है पूछा गया तो उन्होंने बताया कि मेरा मुख्यमंत्री जी के साथ appointment है जब security guards ने office में cross check किया, तो उन्हें पता चला कि कोई appointment नहीं है और स्वाती मालीवाल जी को gate पर रोका गया, लेकिन वहाँ पर भी उन्होंने पुलीस वालों को धमकाया कहा कि मैं राज्य सभा की सांसद हूँ, मुझे रोकोगे, तो मेरे पास power है तुम्हारी नौकरी ले लेने की और वो पुलीस वालों से जगड़ा करकर और वो cm आवास में जो cm रेजिदेंस का campus है उसके अंदर भुसके, security उन्हें उन्हें फिर से कहा कि आपके पास appointment नहीं है, आप cm आवास में नहीं जा सकती हैं, और वो उन्हें cm रेजिदेंस के waiting room में, जो waiting room cm के में बिल्डिंग जहां पे वो रहते हैं, उससे बाहर है, वहाँ पर लेके गए, वहाँ पर बैठाया, उनको फिर से बताया गया, आपके पास appointment आज नहीं है, वेटिंग रूम में बैठने के कुछ देर बार, वो जोर जबरदस्ती करकर, cm रेजिदेंस के में बिल्डिंग म जहां पर मुख्यमंत्री और उनका परिवार रहता है, उस बिल्डिंग के अंदर घुस गई, और वहाँ पर ड्रॉइंग रूम में जाकर बैठ गई, वहाँ पर उन्होंने कहा, कि cm को बुलाओ, अभी बुलाओ, मुझे अभी मिलना है, अब आप मुझे बताईए, स्वात कर्णि मालिवाल जी, राज्य सभा की सांसदु, क्या उन्हें पता नहीं है, कि मुख्यमंत्री से appointment लेने का k्या तरीका होता है, क्या उन्हें पता नहीं है, क्य क्या schedule busy होते हैं, जरूरी नहीं है कि उनका भी बुलाओ, तो फिर क्या कारण था, जो वो सुबह सुबह दिना अपॉइंटमेंट के जोर जबरदस्ती करके मुख्यमंत्री आवास के अंदर घुस गई और बैठ गई और CM से मिलने के लिए जबरदस्ती कर रही थी तब CM रेजिडेंस के स्टाफ ने विभव कुमार जी को फोन किया 10-15 मिनट बाद विभव कुमार जी आए उन्होंने स्वाती मालीवाल जी को ड्राइंग रूप में बताया कि आज मुख्यमंत्री जी अवेलिबर नहीं है वो मिल नहीं पाएंगे उसके बाद स्वाती मालीवाल जी ने विभव कुमार जी से उची आवाज में बहस करनी शुरू कर दी उन्होंने कोशिश करी कि वो ड्राइंग रूम से निकल कर घर के अंदर के हिस्सों में जाने की कोशिश करे विभव कुमार जी उनके सामने खड़े हो गए और स्वाती जी को अंदर नहीं जाने दिया स्वाती जी ने उनको धक्का देने की कोशिश की परंतु विभव जी फिर भी वहाँ पे खड़े रहे उन्होंने स्वाती मालीवाल जी को अंदर नहीं जाने दिया फिर विभव कुमार जी बाहर आये और उन्होंने CM Office के Security Staff को बुलाया और उनको कहा कि वो स्वाती मालीवाल जी को बाहर escort करे इस पूरे घटना करम से एक चीज साबित होती है कि ये एक शड्यंत्र था भारती जनता पार्टी द्वारा सोचा गया शड्यंत्र था स्वाती मालीवाल जी को इस शड्यंत्र का चहरा बनाया गया मुख्य मंत्री जी को फसाने का इरादा था तभी सुबह सुबह जोर जबरदस्ती से मुख्य मंत्री आवास में गुसके मुख्य मंत्री जी से मिलने की जबरदस्ती की जा रही थी ये इस बात से भी साबित हो रहा है कि स्वाती मालिवाल जी मुख्यमंतरी आवास से पुलिस थाने गई पुलिस ने उन्हें MLC कराने को कहा लेकिन उन्हें MLC कराने से मना कर दिया फिर तीन दिन बाद भारतिय जंता पार्टी फिर से एक नए जूत के साब स्वाती मालिवाल जी को सामने लेकर आ लेकिन ये पूरा प्रकरम आज जो वीडियो सामने आया है जिस प्रकार से स्वाती मालिवाल जी पुलिस वालों को धमका रही है विभव कुमार जी को धमका रही है जिस प्रकार से सोफे पर बैठी हुई है जिस प्रकार से इस पश्ट है कि वो उनके साथ वीडियो देखकर साफ पता चल रहा है कि वो आराम से बैठी हुई है ना दर्द में करा रही है ना उनके कपड़े फटे हुए है ना उनके सर पर चोट लगी हुई है तो ये पूरा व पुरा मामला सामने आया तो संजे सिंग जी ने क्यों कहा था कि अर्विंद गेजरिवाल और आमाद्मी पार्टी विभव कुमार के इकलाव टेक्शन देखिए जब संजे सिंग जी ने मीडिया में देखा के स्वाती मालिवाल जी ने शिकायत करी है वो पुलीस थाने गई त परंतु तब तक उनके सामने सिर्फ स्वाती मालिवाल जी का पक्ष था लेकिन अब उनके सामने विभव कुमार जी का भी पक्ष आया है और सबसे जरूरी बात ये वीडियो सामने आया है जो साफ साफ दिखा रहा है कि जो सारी बातें इस शिकायत पत्र में कही गई इस ए वो ये वीडियो दिखा रहा है। सामने उपलब्ध हैं ये वीडियो ना सिर्फ हमारे सामने बलकि पूरे देश के सामने ये वीडियो साफ कर देता है कि स्वाती मालिवाल जी ने जो कुछ कहा वो साफ साफ जूट था और अब जो ये जूट है वो पूरे देश के सामने है।